आप सभी लोगों का स्वागत है एक बार फिर से KJ Classes के यूट्यूब चैनल पर। हाँ जी, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा भाई NOTICE क्या है, डिमांड ORDER क्या है, RECTIFICATION OF ORDER क्या है और इसकी पेमेंट करनी कैसे है। क्योंकि बहुत सारे लोगों को कंफ्यूजन क्या है कि वो लोग मेरे से ये कहते हैं कि सर हमारे को NOTICE आया है, हमें APPEAL करनी है। मैंने कहा भैया NOTICE की APPEAL नहीं होती, NOTICE का होता है रिप्लाई। और कई लोगों को आ जाता है डिमांड ORDER, फिर वो कहते हैं सर हमें इसका रिप्लाई करना है तो कैसे करें, इसकी पेमेंट डीआरसी 03 से करे या ना करे। तो उल्टा सीधा कुछ काम मत कर देना, नहीं तो आपके साथ गड़बड़ हो सकती है। तो इस वीडियो के अंत तक बने रहना, जिससे आपको पता लग जाए कि भाई किस चीज का क्या ट्रीटमेंट होता है। तो पहले इस चीज को समझो कि सबसे पहले आपके पास आता है NOTICE, जिसे हम बोलते हैं शो कॉज NOTICE। वो आता है इन जनरल आपको डीआरसी 01 में। अगर वो NOTICE आपके पास आ गया तो वो NOTICE आपको दिखेगा कहां पर। आप यहां पर जाओगे यूजर सर्विसेज में जाने के बाद दो तरीके के NOTICE होते हैं, एक होता है कि व्यू एडिशनल NOTICE और एक होता है व्यू नॉर्मल NOTICE। सर इन दोनों में फर्क क्या है? भैया इन दोनों में फर्क तो GST डिपार्टमेंट वाले ही बता सकते हैं या पोर्टल ही बता सकता है। यहां पर जो मेरी समझ है, यहां पर जैसे ही आप व्यू सर्विसेज में जाते हो तो जो ये व्यू NOTICE एंड ORDER आता है, तो यहां पर तो मैंने जनरली देखे हैं कि NOTICE टू रिटर्न डिफॉल्टर वगैरह वाले जो NOTICE आते हैं उस तरह के NOTICE यहां पर आते हैं। लेकिन अगर मैं बात करूं view additional notice and order की, यहां पर जो हमारे डिमांड वाले NOTICE होते हैं जिसमें गवर्नमेंट को टैक्स चाहिए, हमसे इंटरेस्ट चाहिए, पेनल्टी चाहिए, उस तरह के NOTICE यहां पर आते हैं। तो आप क्या करना, दोनों जगह ढूंढ लेना। जब आपको वहां पर NOTICE मिल जाए तो इस तरह का NOTICE आएगा कि यहां पर लिखा हुआ है कि 11 फरवरी को यह NOTICE इशू हुआ। अब आपको करना क्या होता है कि अगर ये NOTICE बिल्कुल सही है, अगर ये NOTICE बिल्कुल सही है या गलत है, तो आपको यहां पर जाकर उसका रिप्लाई बनाना पड़ता है। अगर आप इसका रिप्लाई यहां पर दे देते हो तो हो सकता है आपने अगर रिप्लाई बिल्कुल सही दिया तो यहां पर एक ORDER पास हो जाए और यहां पर ORDER में कह दिया जाए हमें आपसे कोई भी टैक्स इंटरेस्ट पेनल्टी नहीं चाहिए। लेकिन अगर आपका रिप्लाई गड़बड़ है, आपने सही रिप्लाई नहीं दिया या आपने जो रिप्लाई दिया वो प्रॉपर नहीं था या आप रिप्लाई देते ही नहीं हो, तब उसके बाद आता है ORDER, जिसे हम बोलते हैं असेसमेंट ORDER या डीआरसी 07। अब इसके बाद करना क्या है भैया, देखो अगर आपका ORDER पास हो गया तो आपके पास दो रास्ते हैं। क्या दो रास्ते हैं कि या तो पहले आप चले जाओ RECTIFICATION पे अंडर सेक्शन 161। सर क्या मतलब हुआ कि भैया हमारे पास कोई ORDER आया तो ORDER आने के बाद हमारे पास तीन रास्ते हैं। तीन रास्ते कौन कौन से? या तो हम RECTIFICATION पे चले जाएं, RECTIFICATION अंडर सेक्शन 161 कि भैया ये जो ORDER है ये गलत है, ठीक है, इसे आप रेक्टिफाई करो, या फिर हम क्या करें, इसकी APPEAL फाइल कर दे कि हम भाई इस ORDER जो आपने इशू करा है हम इससे सहमत नहीं, हम APPEAL करेंगे। या आप क्या कर दो कि APPEAL भी ना करो, RECTIFICATION भी ना करो, चुपचाप अपनी गलती मान लो और इसकी पेमेंट कर दो। तो इन तीनों ही केसेस में अलग-अलग ट्रीटमेंट है। सर RECTIFICATION कब कर सकते हैं? तो सेक्शन 161 RECTIFICATION की बात करता है। ये कहता है कि जो भी ORDER पास हुए या जो भी NOTICE आए या जो भी सर्टिफिकेट है या जो भी डिपार्टमेंट ने डॉक्यूमेंट इशू करा है उसमें अगर कोई भी गलती है, और वो गलती किस तरह की है कि जो हम फेस पे देख के ही बता दे रहे हैं, तो ऐसी गलती अगर कोई भी व्यक्ति पकड़ लेता है, चाहे वो GST ऑफिसर पकड़ ले या जिस व्यक्ति को NOTICE ORDER इशू हुआ है वो पकड़ ले, वो 3 महीने के अंदर अंदर डिपार्टमेंट में अप्लाई कर दे कि भैया ये हमारी ये जो आपने ORDER इशू करा है या जो NOTICE आपने इशू करा है इसमें ये गलती हमें दिखाई देती है और आप इसे ठीक करो। सर ये ऑनलाइन कहाँ से होगा? ऑनलाइन आपको कहाँ जाना होगा? सर्विसेज पर जाना होगा। सर्विसेज में जाने के बाद यूजर सर्विसेज और माई एप्लीकेशन, यहाँ पर जाने के बाद आप RECTIFICATION के अंदर जा सकते हो। एप्लीकेशन टाइप में जाओगे, यहाँ पर लिखा हुआ है application for rectification of order, यहाँ पर वर्डिंग सिर्फ ORDER लिखा हुआ है। इसका मतलब क्या NOTICE की RECTIFICATION नहीं हो सकती? क्या इसका मतलब अगर NOTICE में कुछ गलती है उसकी RECTIFICATION नहीं हो सकती? तो भैया अगर मैं लॉ के हिसाब से चलूं, सेक्शन 161 के हिसाब से चलूं, तो यहाँ पर RECTIFICATION ORDER की भी हो सकती है और NOTICE की भी। लेकिन पोर्टल ने जो अभी ऑप्शन आपको दिया है वो सिर्फ ORDER की दिया है, तो यहाँ पर आपका ORDER नंबर आ जाएगा और आप उसमें RECTIFICATION कर सकते हो। सर हमारा जो ORDER नंबर है वो यहाँ पर शो क्यों नहीं कर रहा? भैया ये जो ऑप्शन है ना पोर्टल पर, ये अभी हाल फिलहाल में ही हुआ है, तो हो सकता है जो पुराने ORDER इशू हुए हों वो इसमें ना आए, आने वाले समय में इसके अंदर ये नए वाले ORDERS इसमें आएंगे। लेकिन मेरा मानना ऐसा है कि ORDER के साथ साथ अगर NOTICE में भी कुछ गलती है तो यहाँ पर आना चाहिए, जिससे कि कोई भी गलती हम सुधार सके। लेकिन आपको ध्यान रखना है कि इसके लिए आपको एप्लीकेशन सिर्फ 3 महीने के अंदर देनी होगी। सर इससे फायदा क्या होगा? भैया इससे फायदा क्या होगा कि आपको APPEAL वपील के झंझट में नहीं जाना, आप अपनी गलती ऑफिसर से मिलकर यहीं सुधरवा लो, और ऑफिसर 6 महीने के अंदर अंदर, कितने महीने के अंदर? 6 महीने के अंदर अंदर इस तरह की गलती को सुधार देगा। और हो सकता है कि अगर जो क्लैरिफिकेशन है, जो RECTIFICATION है वो क्लैरिकल नेचर की है, तो उस केस में छह महीने का टाइम वैलिड नहीं होगा। छह महीने की जगह साल भी हो सकता है, दो साल भी हो सकता है। हाँ, ये बात ध्यान में रखना कि अगर आपके ORDER के अंदर डिमांड आई एक लाख रुपए की और आप ऑफिसर के पास गए कि जी हमारे को एक लाख रुपए की नहीं लगता और आप ना इसे गलती से पचास हजार की कर दीजिए, लेकिन ऑफिसर को गुस्सा आ गया, ऑफिसर ने पचास हजार की ना करके दो लाख की कर दी। ऐसी RECTIFICATION ऑफिसर कर सकता है क्या? हाँ जी बिल्कुल कर सकता है, लेकिन ऐसी RECTIFICATION करने के लिए उसे ऑफिसर को पहले उसे एक NOTICE देना पड़ेगा कि भाई जो हम तुम्हारी RECTIFICATION कर रहे हैं इससे तुम पर बुरा असर पड़ रहा है, नेगेटिव इंपैक्ट पड़ रहा है, तो एक बार आकर पहले मिल लो, तब हम ऐसा RECTIFICATION करेंगे। तो RECTIFICATION सेक्शन एक सौ इकसठ के अंदर आपको क्लियर हो गया कि किस किस का हो सकता है। हाँ जी हो सकता है, क्लियर हो गया हमें। और प्रैक्टिकल कैसे करना है, प्रैक्टिकल भी क्लियर हो गया। अब आप कहते हो सर हमें तो ना जो हमारी अब डिमांड आई है, NOTICE हमारे पास आया, हमने उसका रिप्लाई दे दिया, रिप्लाई से डिपार्टमेंट संतुष्ट नहीं हुआ, अब हमारे पास डिमांड आई है तो डिमांड को कैसे जमा करें? तो भैया कई लोग क्या कर रहे हैं, जो डिमांड ORDER आ रहा है उसकी डिमांड को D R C zero three से जाकर पे कर रहे हैं। ऐसा करना बिल्कुल गलत है। तो सर D R C zero three से पे ना करें तो कैसे करें? तो भैया यहाँ पर ना एक अलग ऑप्शन आया है कि अगर आपको अपनी कोई भी डिमांड, डिमांड कब आई? डिमांड आई जब आपको ORDER इशू हो गया। तो अगर आपको अपनी कोई भी डिमांड पे करनी है तो आप कहां पर जाकर पे करेंगे, इस बात को ध्यान में रख लो भैया। यहां पर ऑप्शन आ रहा है पेमेंट्स टुवर्ड्स डिमांड, यहां पर जाकर आपको अपनी डिमांड पे करनी है। डिमांड का मतलब क्या होता है कि ORDER आपको इशू हो गया, बस अब आपको पे करना है। या तो आप APPEAL में जाने की सोच रहे हो, और अगर आप APPEAL में नहीं जा रहे हो तो ये डिमांड पे कर दो। NOTICE अगर आपको आया है तब आप वॉलेंट्री अपनी इच्छा से जाकर जो जमा करते हो उसे आप D R C zero three से पे कर सकते हो, लेकिन जब ORDER इशू हो गया, ORDER के बाद आप डिमांड यहां से जाकर पे करोगे। यहां पर लिखा हुआ आ रहा है कि आउटस्टैंडिंग डिमांड, या तो आप इसकी APPEAL फाइल कर दो, और अगर आप APPEAL फाइल नहीं करोगे तो आपको ये डिमांड पे करनी पड़ेगी। क्लियर हुई मेरी बात यहाँ पर? हाँ सर ये बात हमें क्लियर हो गई। यहाँ पर आपकी आउटस्टैंडिंग डिमांड आ जाएगी और आप इसे यहाँ पर कैश लेजर से या क्रेडिट लेजर से पे कर दो। और अगर आपको ये देखना है कि ये हमारी डिमांड बची कितनी है तो आप यहाँ पर जाना लेजर्स में। कहाँ पर जाओगे? लेजर्स में। तो लेजर्स में जाकर आपको ये चीज दिख भी जाएगी। सर लेजर्स में कैसे दिख जाएगी? जब आप लेजर्स में जाते हो, यहाँ पर एक होता है लायबिलिटी रजिस्टर। लायबिलिटी रजिस्टर में दो तरह की लायबिलिटी होती है, एक तो होती है रिटर्न से रिलेटेड लायबिलिटी और एक होती है other than return related liability, जैसे कि डिमांड वगैरह वाली। तो जब आप other than return related liability पर जाओगे, यहाँ पर जो हमने दिखाया है आपको, तो इसमें जाकर अगर आप देखोगे तो देखने के बाद आपको पता लगेगा कि भाई कितनी तो हमारी डिमांड थी और कितनी हमारी डिमांड पे हो गई है। तो जब तक आप डिमांड पे नहीं करोगे तो यहाँ पर वो आपके लायबिलिटी रजिस्टर में दिखाता रहेगा। तो गलती मत कर देना। यहाँ पर अगर आप देखोगे कि मार्च 2019 में डिमांड क्रिएट हुई थी, ठीक है ना, सैतालीस सैतालीस हजार की, और आपने APPEAL फाइल करी और APPEAL फाइल करते समय दस दस परसेंट जमा कर दी, तो ये यहाँ पर क्रेडिट हो गई। तो आपको ये बात समझनी है कि अगर आपकी कोई डिमांड क्रिएट हो जाती है वो या तो पेमेंट से ही खत्म होगी या वो APPEAL में जाकर खत्म होगी। अगर आप डीआरसी जीरो थ्री से पे कर दोगे तो वो यहां से डिमांड खत्म नहीं होगी। तो इसलिए डीआरसी जीरो थ्री से पे ना करें, क्योंकि डीआरसी जीरो थ्री का जो फॉर्म है वो है वॉलेंट्री पेमेंट के लिए, मतलब कि NOTICE आ गया और NOTICE आने के बाद आप अपनी इच्छा से पे करने की कोशिश कर रहे हो, या कोई लाइबिलिटी आपको पता लगी ड्यूरिंग द ईयर थ्री बी या G S T R one को लोगे, वो आपको पे करनी है डीआरसी जीरो थ्री से। आप इसे यहां से पे ना करें। डीआरसी जीरो थ्री का मतलब होता है वॉलेंट्री पेमेंट, वो डिमांड के लिए नहीं है। क्लियर हुई मेरी बात? हाँ सर, ये बात हमें क्लियर हो गई। और अगर आपको ये चीजें पूरी डिटेल में पढ़ना है तो हमने डेढ़ सौ घंटे का course face to face Delhi और एनसीआर वाले बच्चों के लिए लॉन्च करा है। तो अगर किसी ने अभी तक उसमें एडमिशन नहीं लिया तो ले ले। अगर आप दूर बैठे हो तो टेंशन मत लो, जिन लोगों ने हमारी Pen Drive क्लास ले रखी है, अगर किसी की Pen Drive क्लास एक्सपायर हो गई है तो उसे रिन्यू करा लो। जो नई रिकॉर्डिंग्स आएंगी वो सारी की सारी आपको मेल से देंगे। अगर किसी ने अभी तक Pen Drive क्लास नहीं ली है तो वो परचेज कर ले, उसे अगले छह महीने तक, बारह महीने तक हम अपडेट प्रोवाइड करते रहेंगे। मार्च एडिशन की मैगजीन कैसी लगी कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना, और अप्रैल एडिशन में क्या-क्या चीजें आपको चाहिए वो भी कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना। और अगर आपको हमारी सैंपल मैगजीन चाहिए तो इस नंबर पे व्हाट्सअप कर देना, जो हम आपको सैंपल मैगजीन दे दे, दोनों में से किसी भी नंबर पे। और याद है ना आपको इकतीस मार्च लास्ट डेट है सर, किस चीज की लास्ट डेट है? GSTR nine nine C financial year उन्नीस बीस की। तो अगर किसी ने नहीं फाइल करी है तो फाइल कर ले। और अगर इसे फाइल करने के लिए आपको हमारी वीडियो चाहिए तो हमारा ऐप आपने डाउनलोड कर ही लिया होगा KJ Classes, उसमें हमने छोटे-छोटे कोर्स बना दिए है, डिमांड का, APPEAL का, ई इनवॉइसिंग का। तो अगर आपको वो परचेज करना है तो वो परचेज कर ले ऐप को डाउनलोड करने के बाद। वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिएगा। Thank you for watching.